हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में। आज यहाँ पर हम बनाएँगे एक पनीर की सब्ज़ी, जिसका नाम है कढ़ाई पनीर। बिल्कुल आज हम होटल रेस्टोरेंट जैसी सब्ज़ी बनाएँगे। तो चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। तो यहाँ पर हम सबसे पहले लेंगे capsicum. Capsicum यहाँ पर मैंने ली है दो तरीके की, रेड और ग्रीन। इनको हम बीच में से काट लेंगे और इसके बीज निकाल के और इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे, यानी कि डाइस में इसको काटना है। तो इसको हम डाइस में काट लेंगे इस तरीके से और इसी तरीके से मैं दूसरी भी शिमला मिर्च काट लूँगी। यहाँ ज़रूरी नहीं है कि दोनों शिमला मिर्च होनी चाहिए, आप केवल ग्रीन है तो उसी का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास है तो आप उसको ले सकते हैं। उसके बाद प्याज को भी हम बीच में से कट करेंगे और उसके बाद उसके हम चार टुकड़े कर लेंगे डाइस में और उसको एक एक करके अलग कर लेंगे। तो यहाँ पर प्याज भी हमारी कट चुकी है इसी तरीके से। और अब आती है नंबर टमाटर का। तो टमाटर को भी हमें डाइस में ही काटना है। इसको बीच में से काट के इसके भी अंदर का जो बीज है वो सब निकाल देंगे और इसको भी डाइस में काट लेंगे जैसे हमने और सब्ज़ी काटी है। तो, तो यहाँ पर सब्जियाँ कट गई हैं। अब गैस ऑन करके रखेंगे एक pan और अब बनाएँगे हम kadai paneer masala. तो सबसे पहले मैंने सूखी लाल मिर्च डाली है और जीरा और सूखा धनिया। इसके बाद मैं ऐड करूँगी सौंफ। सौंफ मेरे पास साबुत नहीं थी तो इसलिए मैंने पिसी हुई ही इसमें ऐड कर ली है। और इनको अब अच्छे से हम रोस्ट कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें काली मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। और रोस्ट करने के बाद इसको ठंडा करने के लिए रख दें, फिर एक जार में डाल के इसको पीस लें। अब दूसरा हम कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे घी। और घी अच्छे से जब मेल्ट हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, तब यहाँ पर हम साबुत लाल मिर्च, छोटी इलायची, tejpatta और एक दालचीनी का टुकड़ा, ये सब डाल के हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद हम ऐड करेंगे प्याज। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ी प्याज ली थी और बारीक काट के रखी थी। अब इसको डालकर हम अच्छे से थोड़ी देर भून लेंगे। तो यहाँ प्याज मेरी भुन चुकी है। अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे हरी मिर्च कटी हुई। तो आप एक से दो हरी मिर्च डाल सकते हैं काट के। उसके बाद यहाँ पर हम ऐड करेंगे लहसुन। ये मैंने ग्रेट कर रखा है, आप इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। तो लहसुन और अदरक का पेस्ट आप एक साथ डाल सकते हैं। तो अब यहाँ पर मैं डालूँगी अदरक। अदरक को भी मैंने ग्रेट किया हुआ है। अब इसको डालने के बाद अच्छे से थोड़ी देर भून लेंगे, दो से तीन मिनट। तो अब ये प्याज के साथ ही अदरक लहसुन भी अच्छे से भुन जाएगा। उसके बाद अब हम ऐड करेंगे यहाँ पर कुछ मसाले। तो यहाँ पर ये भुन चुके हैं। यहाँ पर मैं ऐड करूँगी हल्दी पाउडर एक चम्मच। उसके बाद ऐड करूँगी धनिया पाउडर दो चम्मच। फिर यहाँ ऐड करूँगी मैं लाल मिर्च एक बड़े चम्मच। उसके बाद यहाँ ऐड कर देंगे नमक थोड़ा सा अपने स्वाद अनुसार और थोड़ा सा पानी डाल देंगे।
अब इसको मिक्स कर लेंगे और फिर मसाले को अच्छे से भून लेंगे। अब हमारा मसाला भी भुन चुका है तो अब यहाँ पर मैं ऐड करूँगी कटे हुए टमाटर। तो यहाँ आप दो मध्यम आकार के टमाटर चॉप करके रख लें इसमें डालने के लिए। अब यहाँ पर मैंने ऐड की है टमाटो प्यूरी। तो यहाँ पर टमाटो प्यूरी डालने के बाद अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब यहाँ पर ऐड करेंगे kadai masala, जो हमने बनाया था भून कर तो उसको मैंने पीस कर रख लिया था। इसको मिक्स करने के बाद पाँच मिनट के लिए कढ़ाई को ढककर रख देंगे। अब हम लेंगे दूसरा pan, उसमें डालेंगे घी। जब घी मेल्ट हो जाएगा तो यहाँ पर हम डालेंगे कटी हुई शिमला मिर्च डाइस्ड वाली। अब इसको डाल के हल्का सा saute करेंगे। अब शिमला मिर्च जब saute हो जाएगी, यानी कि थोड़ा सा भुन जाएगी, हमें हल्का सा फ्राई करना है इसको, सब्जी को। तो यहाँ शिमला मिर्च फ्राई हो गई है तो अब यहाँ पर मैं डाल दूँगी प्याज। तो प्याज को भी डाल के शिमला मिर्च के साथ में ही इसको भी थोड़ी देर फ्राई करेंगे। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगी तो यहाँ देखिए बस इतना ही आपको फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है सब्ज़ी को। अब यहाँ मैं डाल दूँगी टमाटर डाइस वाले। अब इसको भी हम अच्छे से इसके साथ में ही थोड़ा saute करेंगे और जब ये सब्जियाँ अच्छे से saute हो जाएंगी सारी तो तब यहाँ पर मैंने एक पनीर काट के रखा हुआ है, इसको भी अब ऐड कर देंगे और इसको भी हम फ्राई करेंगे हल्का सा सब्ज़ी के साथ में ही। जब ये फ्राई हो जाएगी तो यहाँ ऐड करेंगे हम लाल मिर्च। ये हमने डाला है kadhai paneer masala एक चम्मच। इनको डालकर अब अच्छे से मिक्स कर लें। तो यहाँ ये kadhai paneer तैयार है इसका मसाला। अब हम देखते हैं यहाँ पर ग्रेवी देखेंगे कि वो पक चुकी है कि नहीं। तो यहाँ नमक और डाल देंगे इसमें हल्का सा और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर ये आपका सब्ज़ी तैयार है एकदम saute करके। अब यहाँ देखते हैं कि ग्रेवी हमारी पक चुकी है। देखिए तेल ऊपर आ गया है तो ग्रेवी हमारी एकदम तैयार है। यहाँ दो चम्मच ऐड करूँगी मैं दही और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो देखिए kadhai paneer का टेस्ट ही एकदम अलग होता है। तो यहाँ पर इसको अब हम ढककर रख देंगे दो तीन मिनट के लिए। और यहाँ पर अब देखिए कितना बढ़िया ग्रेवी हो चुकी है। अब यहाँ पर ऐड कर देंगे जो हमने सब्जियाँ saute की थी, उन सबको डालकर अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे।
तो यहाँ देखिए कितना बढ़िया कलर लग रहा है देखने में। और अब यहाँ पर इसको मिक्स करने के बाद मैं ऐड करूँगी यहाँ पर kasuri methi. Kasuri methi के तो खुशबू और टेस्ट दोनों ही एनहेंस कर देता है सब्ज़ी को। और अब स्वाद को और बढ़ाने के लिए यहाँ पर अब हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा garam masala और इसको डालकर अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इसके बाद यहाँ पर ऐड करेंगे क्रीम। आधा कप यहाँ पर मैंने क्रीम ली है और ये सब्ज़ी के अंदर जाते ही सब्ज़ी की जो रिचनेस है वो बढ़ा देती है। अब इसको भी अच्छे से मिक्स करके गैस बंद करके इसको ढककर रख देंगे। तो यहाँ देखिए kadai paneer एकदम तैयार है। अब इसको हम एक बर्तन में निकाल लें। तो यहाँ पर मैंने kadai paneer निकाल ली है और अब इसको गार्निश करेंगे हम क्रीम के साथ और डालेंगे यहाँ पर कटा हुआ हरा धनिया। अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा।